हवा में ताश का घर नहीं बनता, रोने से बिगड़ा मुकद्दर नहीं बनता। दुनिया जीतने का फैसला रखे दोस्त, एक जीत से कोई सिकंदर नहीं बनता। मेरे सभी विद्वान और नौजवान साथी क्लास में लाइव जुड़ जाएं। हमारा पढ़ाई का सगला सकता भी शौकीन जीवड़ा है, सगला को क्लास में स्वागत है साहब। बिल्कुल सभी साथी आ जाएं, आवाज वगैरह प्रॉपर आ रही है एक बार कमेंट कर दें। जितने भी साथी लाइव आ चुके हैं एक बार क्लास को लाइक और शेयर कर दें। Rajasthan Highcourt LDC चाहे अन्य कोई भी एग्जाम है जिसमें Rajasthan gk आता है उसकी क्लास में आपके सामने लेकर आया हूं। पहला सवाल है कि राजस्थान के कितने जिले पाकिस्तान की सीमा के सहारे स्थित है? आंसर बताओ देखें, कितने जिले पाकिस्तान की सीमा के सहारे स्थित है, पड़ोसी है? तो ध्यान रख लेना दोस्तों, राइट आंसर हो जाएगा कितने जिले राजस्थान के? चार जिले हैं। और पाकिस्तान के कितने जिले हैं? पाकिस्तान के नौ जिले हैं। राजस्थान के वो चार जिले कौन कौन से हैं? सबसे ऊपर मैं बात करूं पाकिस्तान के बॉर्डर पर तो वो आपका जिला आता है श्री गंगानगर। नंबर दो पर मैं बात करूं तो उस वो आपका जिला आता है बीकानेर, पाकिस्तान बॉर्डर पर। नंबर तीन पर आता है आपका जैसलमेर और नंबर चार पर बात करूं तो आता है आपका बाड़मेर जिला। ये बहुत क्षेत्रफल में भी काफी बड़े जिले हैं, मरुस्थलीय जिले हैं। तो यहाँ पर ध्यान रख लेना, सबसे ज्यादा पाकिस्तान पाकिस्तान के साथ में सबसे अधिक जो सीमा लगती है वो आपकी लगती है जैसलमेर जिले की, और पाकिस्तान के साथ सबसे कम सीमा लगती है वो बीकानेर जिले की लगती है। तो ये चीजें आपके पहले से ही पता होगी और समझ में भी आ गई होगी, बिल्कुल ठीक है। चलो सेकंड सवाल देखते हैं। भैंसरोडगढ़ से बिजोलिया के मध्य स्थित पठार कहलाता है? छप्पन, ऊपरमाल, कांठल या टिब्बा। भैंसरोडगढ़ से बिजोलिया के मध्य स्थित जो पठार है उस पठार को कौन सा पठार बोलते हैं? तो उसे बोलते हैं दोस्तों ऊपरमाल का पठार। भैंसरोडगढ़ ये कहां पर है? चित्तौड़गढ़ में है और बिजोलिया भीलवाड़ा में है। किस लोक देवता को ऊंटों का देवता माना जाता है? पाबूजी, गोगाजी, हड़बूजी या तेजाजी? तेजाजी किस वंश के थे? तेजाजी जाट वंश के थे। हड़बूजी, हड़बूजी आपके थे सांखला, हड़बूजी थे दोस्तों सांखला। गोगाजी ये चौहान राजवंश के थे, गोगाजी चौहान थे। पाबूजी राठौड़ थे। ऊंटों का देवता कहा जाता है पाबूजी राठौड़ को। सिंध प्रांत से सबसे पहले राजस्थान में ऊंट लेकर आए थे पाबूजी, और इन्होंने हाँ जो देबारी जनजाति जाति है, देबारी जाति रायका, इनको लाकर ये ऊंट दिए थे। ऊंट बीमार होने पर पाबूजी की ही पूजा की जाती है। चलो सा अगलो सवाल देखा, राजस्थान में प्रथम पर्यटन नीति किस वर्ष घोषित की गई? राजस्थान में पहली पर्यटन नीति कद घोषित हुई रे जीवड़ा? ओ सवाल थाने पूछोड़ो है, तो इको राइट आंसर काई हुई थाने कमेंट करनो है।
क्या हो जाएगा? 2000, 2001, 2002, 2003 में, तो करेक्ट आंसर हो जाएगा सन 2001 में। तो जो भी मेरे साथी बी आंसर दे रहे हैं उन सभी का क्या हो जाएगा? राइट हो जाएगा। अगला सवाल लेते हैं, ये लो अगला सवाल आ चुका है आपके सामने। किस बोली पर गुजराती भाषा का स्पष्ट प्रभाव है? गुजराती भाषा तो निश्चित तौर से जो जिले गुजरात के बॉर्डर पर होंगे, पास में होंगे, उन्हीं जिलों में इसका ज्यादा प्रभाव गुजराती का रहता है, ये हम सबको पता है। मालवी, वागड़ी, मेवाती या हाड़ौती। हाड़ौती तो जो अपना हाड़ौती का पठार जो इधर वाले जो चार जिले इसके अंदर आते हैं, मेवाती जो अलवर वाला वो है, वागड़ी, तो आपका राइट आंसर हो जाएगा वागड़ी। कौन सी बोली पर है? वागड़ी बोली पर गुजराती भाषा का स्पष्ट प्रभाव हमें देखने को मिलता है। राजस्थान में प्रसिद्ध सोने चांदी की हवेली कहां पर है? गुरुजी सोने और चांदी की हवेली है? बिल्कुल है सर, बिल्कुल सोने और चांदी की हवेली है। कहां पर है बताओ, देखे कमेंट करो जिसको भी आंसर आ रहा है। लक्ष्मणगढ़ सीकड़, पोकरण जैसलमेर, बिसाऊ झुंझुनू, महनसर झुंझुनू। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? बिल्कुल डी आंसर जो भी विद्वान बता रहे हैं उन सभी का यहाँ पर राइट आंसर माना जाएगा। राजस्थान में पंचवर्षीय योजना की शुरुआत कब हुई? राजस्थान में अब तक देखो टोटल कितनी, बारह पंचवर्षीय योजना, अभी इसको समाप्त कर दिया गया है, बारह पंचवर्षीय योजना हो चुकी है। हाँ, शुरुआत कब हुई थी पंचवर्षीय योजना की? तो ध्यान रख लेना दोस्तों, उन्नीस सौ इक्यावन और बावन में पंचवर्षीय योजना की शुरुआत की गई। निम्न में से राजस्थान में कौन सी जल संरक्षण की परंपरागत विधि नहीं है? जल को संरक्षित सुरक्षित करने की नाली, नाड़ी, टिब्बा या जोहड़, कौन सी नहीं है? कमेंट करें भाई जिसको भी आंसर आ रहा है। बिल्कुल गुड इवनिंग सभी दोस्तों का वेलकम रहेगा जितने भी साथी जुड़ चुके हैं। जल संरक्षण की परंपरागत विधि नहीं है तो ये जो नाली है ये नाली नहीं है, ए आंसर अपना क्या हो जाएगा? राइट हो जाएगा। बाकी नाड़ी वगैरह हम देखते हैं, टिब्बा है, जोहड़ है। महान सीमा भ्रंश कहां से नहीं गुजरता? कोटा, उदयपुर, सवाई माधोपुर या धौलपुर? ये सारे सवाल पिछली परीक्षाओं में पूछे गए हैं। तो महान सीमा भ्रंश किस जिले से नहीं गुजरता? क्या हो जाएगा राइट आंसर? अभी तक किसी का कमेंट नहीं आया है। बिल्कुल राइट आंसर उदयपुर हो जाएगा। जो साथी भी बता रहे हैं उदयपुर, उन सभी का क्या आ चुका है यहां पर राइट आंसर आ चुका है। चौरासी खंभों की छतरी कहां पर स्थित है? करौली, जैसलमेर, सिवाना या बूंदी? सिवाना बाड़मेर में है। चौरासी खंभों की छतरी कठेर है जीवड़ा? गुरुजी चौरासी खंभा की छतरी कटे है? आसा बूंदी में है। ये छतरी तो कहां पर है? अरे छतरडी कटे है सा बूंदी में। चलो, पिछवाई चित्रण किस चित्रकला शैली से संबंधित है? नाथ द्वारा, किशनगढ़, अलवर या बूंदी?
पिछवाई चित्रण किस चित्रकला शैली से संबंधित है? कमेंट करें भाई, क्या हो जाएगा राइट आंसर? पिछवाई चित्रण शैली। राइट आंसर क्या हो जाएगा? नाथ द्वारा। ये नाथ द्वारा कहां की है? नाथ द्वारा राजसमंद। नाथ द्वारा राजसमंद, किशनगढ़ अजमेर। बिल्कुल ए आंसर अपना राइट हो जाएगा। मारवाड़ के राठौड़ राजवंश का संस्थापक कौन था? मारवाड़ में कौन सा राजवंश था? राठौड़। दोस्तों ध्यान रख लेना, अलग अलग जो यहाँ पर राजस्थान की जो रियासतें हैं वहां पर अलग अलग राजवंश रहे हैं। देखो ये राठौड़ ये मारवाड़ में थे, बीकानेर में भी राठौड़ थे। मेवाड़ में कौन सा राजवंश था? मेवाड़ में था गुहिल राजवंश या सिसोदिया भी था। इसके अलावा जो अपना आमेर है, जयपुर है, यहाँ पर कौन सा राजवंश था? यहाँ पर था दोस्तों कछवा राजवंश। कौन सा था? कछवा राजवंश था। अलग अलग क्षेत्र में जो बड़ी बड़ी ये रियासतें हैं इन पर ध्यान रख लेना। भरतपुर वाला है, यहाँ पर जाट रियासत थी, जाट थे। तो हाँ, तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? यहाँ का जो संस्थापक था वो था राव सिंहा। कौन था? राव सिंहा था। जोधा ने तो केवल जोधपुर बसाया था बाद में, जैसे जय सिंह ने यहाँ पर जयपुर को बसाया था। और मेवाड़ में गुहिल राजवंश का जो संस्थापक था वो कौन था? गुहिलादित्य। इसके अलावा आमेर, आमेर का संस्थापक कौन था बताओ देखे। यहाँ का जो कछवा राजवंश है आमेर में, या, हाँ, यहाँ का जो आमेर में जो कछवा राजवंश था दोस्तों, इसका जो संस्थापक था वो था दुल्हे राय। कौन था? दुल्हे राय या दोले राय। बाद में आमेर को राजधानी बनाया था कोकिल देव ने। अगला सवाल देखते हैं, लंपी डिजीज के कारण स्वास्थ्य समस्या किसमें उत्पन्न हुई? लंपी डिजीज जो बीमारी फैली थी मनुष्य, मवेशी या फसलों या पक्षियों में, तो लंपी डिजीज के कारण स्वास्थ्य समस्या उत्पन्न हुई थी दोस्तों मवेशियों में, जानवरों में हुई थी सबसे ज्यादा। जो गाय है, गोवंश है, इनको सबसे ज्यादा नुकसान झेलना पड़ा था। अगला सवाल देखते हैं, हाल ही में आमागढ़ रिजर्व खबरों में था, वह प्रसिद्ध है टाइगर सब टाइगर सफारी के लिए, पक्षियों के लिए, हाथी सफारी के लिए, लेपर्ड सफारी के लिए। आमागढ़ रिजर्व खबरों में था, ये आपका लेपर्ड सफारी के लिए प्रसिद्ध है। जो भी साथी डी आंसर दे रहे हैं उन सभी का यहाँ पर राइट आ चुका है। निम्न में से कौन सी भेड़ की नस्ल नहीं है? राठी, चोखला, नाली या पुंगल? राठी, देखो राठी ये नस्ल किसकी है? राठी नस्ल किसकी है भाई? राठी गाय होती है, सब सबसे ज्यादा जो दूध देती है, तो ए आंसर अपना राइट हो जाएगा राठी। बाकी चोखला, नाली, पुंगल ये सारी किसकी नस्ल है? भेड़ की नस्ल है। और सबसे ज्यादा ऊन देने वाली भेड़ कोई नस्ल कौन सी है बताओ देखें। 20 अगस्त 2022 को डीजी फेस्ट आयोजित किया गया। डीजी फेस्ट का आयोजन कहां पर हुआ था? करंट का सवाल है, पूछा जा चुका है पिछली परीक्षाओं में। जोधपुर, उदयपुर, जयपुर या कोटा में।
डीजी फेस्टिवल का आयोजन कहां पर हुआ था? जयपुर में हुआ था। अपनी जो राजधानी है राजस्थान की जयपुर, यहाँ पर ही हुआ था। बिल्कुल सबसे ज्यादा यहाँ से सवाल बनते हैं। राजस्थान में क्रांति का आरंभ, जो अठारह सौ सत्तावन की क्रांति हुई थी, उसका आरंभ 28 मई को हुआ था। 28 मई अठारह सौ सत्तावन को सबसे पहले नसीराबाद छावनी के किन सैनिकों द्वारा किया गया? नसीराबाद वो सैनिक छावनी है, यहाँ के सैनिकों ने सबसे पहले विद्रोह किया था। तो कौन से सैनिक थे यहाँ पर? बंगाल नेटिव इन्फेंट्री, पंद्रहवीं बंगाल, कौन सी? पंद्रहवीं बंगाल नेटिव इन्फेंट्री के यहाँ पर सैनिक थे, जिन्होंने सबसे पहले क्या किया था दोस्तों? विद्रोह किया था। बी आंसर अपना करेक्ट हो जाएगा। विश्व आदिवासी दिवस के अवसर पर बांसवाड़ा जिले की किस नदी पर पुल बनाने का शिलान्यास हुआ? हरन, एरऊ, अनास या चाप? किस नदी पर पुल बनाया गया? कौन सी नदी पर पुल बनाया गया भाई? जल्दी से कमेंट करो भाई, जिसका भी आंसर आ रहा है। पुल बनाने का शिलान्यास किया गया, उद्घाटन हुआ, कौन सी नदी है? अनास नदी है। सी आंसर अपना क्या हो जाएगा? राइट हो जाएगा। जो भी साथी सी आंसर दे रहे हैं अनास। नेक्स्ट अगला सवाल देखते हैं। 2021 में राजस्थान के कौन से जिले में सर्वाधिक क्षेत्र में सघन वन पाए जाते हैं? 2021 में सबसे ज्यादा सघन वन राजस्थान में सर्वाधिक जो वन है वो किस जिले में है? सर्वाधिक वन तो उदयपुर में है, लेकिन राइट आंसर यहाँ पर क्या हो जाएगा भाई? अलवर हो जाएगा। जो साथी सी आंसर दे रहे हैं अलवर, हाँ उन सभी का राइट आंसर आ चुका है। गुरु वशिष्ठ पुरस्कार और महाराणा प्रताप पुरस्कार के लिए पुरस्कार राशि को एक लाख से बढ़ाकर कितना कर दिया गया है? गुरु वशिष्ठ पुरस्कार और महाराणा प्रताप जो पुरस्कार दिया जाता है, इसमें पुरस्कार की राशि को बढ़ाकर एक लाख से पांच लाख कर दिया भाई। कितना कर दिया है? पांच लाख। तो डी आंसर अपना राइट हो जाएगा। खेजड़ी वनस्पति प्रजाति वनों में पाई जाती है। खेजड़ी वनस्पति प्रजाति कौन से वनों में पाई जाती है भाई? तो ये उष्ण कटिबंधीय जो कंटीले वन होते हैं। सी आंसर अपना राइट हो जाएगा। जो साथी सी बता रहे हैं उन सबका राइट है। एक ही आंदोलन के प्रणेता कौन थे? मोतीलाल तेजावत, राव गोपाल सिंह, गोविंद गुरु, कृष्ण सिंह बारठ। एक ही आंदोलन के प्रणेता कौन थे? जिस भी साथी को आंसर आ रहा है वो एक बार कमेंट जरूर करें। मोतीलाल तेजावत यहां पर आंसर ए आ चुका है सभी का। बहुत ही बढ़िया, जो भी साथी बता रहे हैं बिल्कुल सभी को नमस्कार, गुड इवनिंग। हाँ, जितने भी साथी लाइव जुड़े हैं सभी का वेलकम रहेगा। मोतीलाल तेजावत बिल्कुल राइट है अपना। अगला सवाल देखते हैं दोस्तों। अगला सवाल है कि मेजा बांध किस नदी पर स्थित है? कोठारी, बनास, जाखम या सोम? मेजा बांध कौन सी नदी पर है? सबसे पहले ये पता होना चाहिए मेजा बांध है कहां पर। मेजा बांध है भीलवाड़ा में। किस नदी पर है? ये कोठारी नदी पर बनाया गया है। कौन सी नदी है दोस्तों? कोठारी नदी। ए आंसर अपना राइट होगा।
ई वेस्ट रिसाइकलिंग पार्क बनाया जाएगा जयपुर, अजमेर, बीकानेर या अलवर में। ई वेस्ट रिसाइकलिंग पार्क कहां पर बनाया जाएगा? जयपुर में। कहां पर? अपनी राजधानी है जयपुर, यहां पर बनाया जाएगा। ए आंसर अपना राइट होगा। राजस्थान में हवा महल का निर्माण किसके शासनकाल में हुआ? हवा महल का निर्माण किसके शासनकाल में हुआ बताओ देखें। हवा महल ये है कहां पर? हवा महल, हवा में, अरे हवा महल का क्या मतलब है? हवा से, यानी बिल्कुल बहुत ज्यादा यहाँ पर हवा चलती है इसके अंदर, बहुत ज्यादा यहाँ पर आप देख सकते हैं सैकड़ों की तादाद में इसमें खिड़कियां और झरोखे आपको मिल जाएंगे। हवा खाने के लिए इस महल का निर्माण करवाया गया, सत्रह सौ निन्यानवे ईस्वी में करवाया गया। कब करवाया गया? सत्रह सौ निन्यानवे ईस्वी में। और राजधानी जयपुर के अंदर इसका निर्माण है। आप जयपुर में देख सकते हैं सिटी में। हवा महल ये बिना नींव की इमारत है, बिना नींव की इमारत है हवा महल। इसके अलावा हवा महल की मैं बात करूं तो ध्यान रख लेना, हवा महल का जो वास्तुकार था वो था लालचंद। कौन था? लालचंद उस्ता था। इसके अलावा दोस्तों हवा महल इसका निर्माण है वो कृष्ण, भगवान श्री कृष्ण के मुकुट के समान इसका निर्माण करवाया गया। कृष्ण के मुकुट के आकार में इसका निर्माण है वो करवाया गया, हवा खाने के लिए इसका निर्माण करवाया गया। हाँ, तो राइट आंसर क्या हो जाएगा भाई? कितना मंजिल है हवा महल? हवा महल ये पांच मंजिल, कितना मंजिल है हवा महल? पांच मंजिल है। इसका निर्माण सवाई प्रताप सिंह ने करवाया था। किसने करवाया भाई? प्रताप सिंह ने अपनी रानियों के हवा खाने के लिए हवा महल का निर्माण करवाया। और ठेका ही कराओ रे बताओ देखा नहीं, अरे आप क्या बनोगे रे अपनी रानियों के लिए? राजस्थान संघ का प्रधानमंत्री कौन था? शोभाराम कुमावत, माणिक्यलाल वर्मा, गोकुललाल असावा, गोगीलाल पांड्या। राजस्थान संघ का प्रधानमंत्री कौन था? जल्दी से कमेंट करें भाई, जिस भी साथी को आंसर आ रहा है जल्दी से बताएं। गोकुललाल असावा, सी आंसर अपना क्या हो जाएगा? बिल्कुल सभी का राइट हो जाएगा जो भी साथी बता रहे हैं। अगला सवाल है दोस्तों, राजस्थान संगीत नाटक अकादमी कहां पर है? जयपुर, बीकानेर, अजमेर या जोधपुर? राजस्थान संगीत नाटक अकादमी कहां पर है? संगीत नाटक अकादमी पूछी गई है, ध्यान रख लेना। जोधपुर, बिल्कुल जोधपुर में है। कहां पर है भाई? जोधपुर में है। डी आंसर अपना राइट हो जाएगा। निम्न में से कौन कवि नहीं है? विजय सिंह पथिक, जयनारायण व्यास, माणिक्यलाल वर्मा, जनार्दन नागर। इनमें से देखो कौन है जो कवि नहीं है। करेक्ट आंसर बताओ देखिए क्या होगा। बिल्कुल डी, जनार्दन नागर। डी आंसर सभी का राइट आ चुका है, जो साथी डी बता रहे हैं।
राष्ट्रीय बकरी अनुसंधान संस्थान कहां पर है? तारानगर, अविकानगर, अजमेर या सूरतगढ़? बकरी अनुसंधान जो संस्थान है दोस्तों वो आपका है अविकानगर। ये अविकानगर है कहां पर? ये है कहां पर? ये आपका जो टोंक जिला है टोंक में है, ध्यान रख लेना। और भेड़ अनुसंधान संस्थान कहां पर है बताओ देखें। भेड़ अनुसंधान संस्थान कहां पर है? ऊंट अनुसंधान संस्थान कहां पर है? ऊंट, ऊंट अनुसंधान संस्थान है दोस्तों जोहड़ बीड़, जोहड़ बीड़ बीकानेर में है। कहां पर है? जोहड़ बीड़ बीकानेर में। और भेड़ अनुसंधान संस्थान कहां पर है बताओ देखें, कमेंट करो देखें किस किस को आंसर आ रहा है। बूंदी रियासत के बड़ किसान आंदोलन का नेता कौन था? मोतीलाल तेजावत, स्वामी गोपाल दास, ऋषिदत्त मेहता, नेनूराम शर्मा। तो बूंदी रियासत के जो किसान आंदोलन हुआ था इसके नेता थे नेनूराम शर्मा। तो D is correct, D is correct answer. बहुत ही बढ़िया जो साथी डी बता रहे हैं। भाखड़ा नागल परियोजना में राजस्थान की कितनी हिस्सेदारी है? भाखड़ा नागल परियोजना में राजस्थान का कितना परसेंट हिस्सा है? बारह, बिल्कुल क्या बता रहे हैं कुछ विद्यार्थी, पंद्रह पॉइंट दो परसेंट है, ध्यान रख लेना। कितना है भाई? पंद्रह पॉइंट दो percent. B is correct answer. प्रसिद्ध चित्रकार साहिब राम किस चित्रकला शैली से संबंधित है? साहिब राम का संबंध किस चित्रकला शैली से है? कोटा, जयपुर, बूंदी या किशनगढ़ शैली? साहिब राम, साहिब राम का संबंध है दोस्तों जयपुर शैली से। बी आंसर अपना राइट हो जाएगा। कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? गलत युग्म आपको बताना है। तांबा खेतड़ी झुंझुनू में बिल्कुल राइट है। लोहा अयस्क मोरिना सॉरी मोरिजा बानोल, सीसा और जस्ता जावर और टंगस्टन पलाना, ये गलत हो जाएगा। टंगस्टन पलाना में नहीं होता। टंगस्टन कहां पर है? टंगस्टन की खदान कहां पर है? टंगस्टन क्या होता है? बल्ब का जो फिलामेंट बना होता है टंगस्टन का, डेगाना, डेगाना में है ये, डेगाना नागौर जिले में है। तो डी आंसर इज करेक्ट हो जाएगा। हर्ष माता का मंदिर कहां पर स्थित है? ओसिया, आभानेरी, बाडोली या भांडारेज? हर्ष माता का मंदिर कहां पर है? हर्ष माता का मंदिर कहां पर है? आभानेरी। आभानेरी ये कहां पर है गुरुजी? आभानेरी कहां पर है? आभानेरी आपकी दौसा जिले में है। आभानेरी दौसा में है। बी इज करेक्ट आंसर. बहुत ही बढ़िया, जो साथी बी बता रहे हैं सभी का यहां पर राइट आंसर होगा। नेक्स्ट सवाल है कि 28 मई 2022 को देश में अपनी तरह का पहला सौर पवन संकर विद्युत उत्पादन संयंत्र कहां पर शुरू किया गया? बाड़मेर, जोधपुर, जैसलमेर, बीकानेर।
कहां पर शुरू हुआ था? जैसलमेर में हुआ था भाई, जैसलमेर में शुरू किया गया। सरिता मोर संबंधित है, सरिता मोर का संबंध किससे है? सरिता का संबंध जूडो से है, कुश्ती से है, जिम्नास्टिक से है या गोला फेंक से है? सरिता का संबंध है दोस्तों कुश्ती से। किससे है भाई? कुश्ती से है। तो बी आंसर अपना राइट हो जाएगा, कुश्ती। गुरु गोवालकर जन भागीदारी योजना का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है? गुरु गोवालकर जन भागीदारी योजना का नाम बदल दिया गया है। जवाहर जन भागीदारी योजना, महात्मा गांधी जन भागीदारी, मुख्यमंत्री जन भागीदारी या गुरु गोविंद जन भागीदारी योजना। इस योजना का बदल नाम बदलकर किस पर कर दिया गया भाई? हाँ, महात्मा गांधी के नाम पर हो चुका है महात्मा गांधी जन भागीदारी योजना। तो जो भी साथी बी आंसर बता रहे हैं उन सब का क्या हो जाएगा? राइट होगा। मेवाड़ के किस महाराणा ने पिछोला झील में जग निवास महल बनवाई? अमर सिंह प्रथम, करण सिंह द्वितीय, जगत सिंह द्वितीय, राज सिंह प्रथम। मेवाड़ को किसो महाराणा हो रहे हैं? हाँ, महाराणा कौन से महाराणा बताओ देखें, अभी तक आंसर नहीं है। महाराणा जगत सिंह द्वितीय ने। जो विद्यार्थी सी आंसर दे रहे हैं जगत सिंह द्वितीय, उन सबका राइट आंसर होगा। बजाज सागर बांध किस नदी पर है? बनास, चंबल, लूणी या माही? बजाज सागर बांध कौन सी नदी पर है? राइट आंसर क्या हो जाएगा भाई? बजाज सागर कई बार आ चुका है देखो एग्जाम में और इजी भी है। कौन सी नदी पर है? माही नदी पर। माही बजाज सागर माही नदी पर है। माही नदी की बात करूं दोस्तों तो इसे राजस्थान की दक्षिण की गंगा कहते हैं, राजस्थान की दक्षिण की गंगा कहते हैं बिल्कुल। इसके अलावा ये माही नदी कर्क रेखा को, कर्क जो रेखा है उसको दो बार काटती है। कर्क रेखा को कितनी बार पार करती है? दो बार काटने वाली नदी है माही नदी। और माही नदी पर त्रिवेणी संगम बनता है, तीन नदियों का संगम बनता है डूंगरपुर में, सोम, माही और जाखम। वागड़ की मीरा किसे कहा जाता है? गौरीबाई, पन्नाधाई, रानाबाई या कर्मावती? वागड़ की मीरा किसे कहा जाता है दोस्तों? वागड़ की मीरा कहते हैं गौरीबाई को। कौन सी बाई है? गौरीबाई को कहा जाता है। ए आंसर अपना राइट होगा। राजस्थान में किस स्थानों को विंड एनर्जी फार्म प्रोजेक्ट के अंतर्गत पवन ऊर्जा के मार्गदर्शन हेतु चुना गया? राजस्थान के किन स्थानों को चुना गया विंड एनर्जी फार्म प्रोजेक्ट के अंतर्गत?
देखो इसमें रामगढ़ को, नागौर को और चुरू को चुना गया है, तो जो भी साथी बी आंसर दे रहे हैं उन सब का क्या हो जाएगा, राइट आंसर होगा। निम्नलिखित स्थानों में से किसे ताम्रवती नगरी के नाम से जाना जाता है? गिलूंड, बालाथल, कालीबंगा या आहाड़। ताम्रवती नगरी किसे कहा जाता है? ताम्रवती नग, ताम्रवती नगरी कहा जाता है दोस्तों, ताम्रवती नगरी आहाड़ उदयपुर को कहा जाता है। आहाड़ कहां पर है? आहाड़ सभ्यता आहाड़ उदयपुर में है, ध्यान रख लेना, आहाड़ उदयपुर को कहा जाता है। बालाथल भी उदयपुर में ही है। वह वृक्ष जिसे कत्था निकाला जाता है, खेर, खेजड़ी, सांगवान या सालर। कत्था किस वृक्ष से निकाला जाता है? ये देखो कई बार एग्जाम में पूछा जाता है। तो कत्था ये निकाला जाता है खेर से। किसे निकाला जाता है? खेर से निकाला जाता है। ए आंसर अपना राइट होगा। बिजी किस साहित्यकार का उपनाम है? बिजी किस साहित्यकार का उपनाम है भाई? कमेंट करें भाई जिस भी साथी को आंसर आ रहा है। हाँ, जो विद्यार्थी क्लास में लेट जुड़े हैं वो स्टार्टिंग से क्लास को देख लेना एक बार, लाइक और शेयर कर दें भाई जो भी साथी है। तो बिजी ये विजय सिंह विजयदान देथा का है भाई, किसका है? विजयदान देथा। जो साथी डी बता रहे हैं उन सभी का यहाँ पर राइट आंसर होगा। नेक्स्ट अगला सवाल आपके सामने है, माही नदी के बाएं किनारे की सहायक नदी कौन सी है? माही नदी की बाएं किनारे की सहायक नदी पूछी गई है। इरू, जाखम, अनास या चाप। बिल्कुल क्या हो जाएगा राइट आंसर? चाप। कौन सी नदी है? चाप है। तो डी अपना करेक्ट आंसर हो जाएगा जो साथी डी बता रहे हैं। पलान, मोरा, गोरबंद और परचनी राजस्थान के किस पशु के श्रृंगार के आभूषण है? हाथी, घोड़ा, ऊंट या बैल। गोरबंद आभूषण ऊंट के गले का आभूषण है, तो इससे आपको अनुमान लग गया होगा ऊंट। अरे गुरुजी ऊंट भी आभूषण पहरेगी, क्यों ऊंट ने कम समझोगी? अरे ऊंट राजस्थान का राज्य पशु है, राजस्थान का क्या है? राज्य पशु है। इसके अलावा हाँ, तो आपको ये चीज बिल्कुल पता है पहले से। ऊंट को राज्य पशु का दर्जा कब दिया गया बताओ देखें। आलमशाही मुगलिया सिक्का राजस्थान में कहां पर प्रचलित था? जयपुर, बीकानेर, अलवर या भरतपुर। आलमशाही मुगलिया सिक्का राजस्थान में कहां पर चलता था?
बीकानेर में। कहां पर चलता था? बीकानेर में राठौड़ राजवंश था। मध्यकालीन पटरेखा से आप क्या समझते हैं? लाल लागबाग पट्टा में लिखा हुआ निर्धारित कर, आयात कर या निर्यात कर। मध्यकालीन पटरेखा का मतलब है पट्टे में जो लिखा हुआ निर्धारित एक कर होता था वो देना पड़ता था। तो बी आंसर अपना क्या हो जाएगा? करेक्ट होगा। राजस्थान की कुल सीमा की लंबाई कितनी है? दोस्तों राजस्थान की कुल सीमा की लंबाई कितनी है? 1070 किलोमीटर। ये राजस्थान की अंतर्राष्ट्रीय सीमा है। कौन सी सीमा है भाई? अंतर्राष्ट्रीय। और ये किसके साथ में लगती है? ये पाकिस्तान के साथ में लगती है। ध्यान रख लेना, राजस्थान के चार जिले लगते हैं पाकिस्तान बॉर्डर के साथ में ये सीमा लगती है, जिसे क्या कहा जाता है? रेड क्लिफ रेखा कहा जाता है। 5920 किलोमीटर ये आपकी राजस्थान की कुल सीमा है। बी आंसर अपना राइट हो जाएगा। तो गुरुजी 4850 ये क्या है? ये राजस्थान की स्थलीय सीमा है, यानी अंतर्राज्यीय सीमा है। राजस्थान की अंतर्राज्यीय सीमा है। मतलब क्या है अंतर्राज्यीय सीमा का? कि ये अंतर्राष्ट्रीय सीमा नहीं है, अंतर्राज्यों के साथ में लगती है। कितने राज्यों के साथ में लगती है राजस्थान की? पांच राज्यों के साथ में लगती है। कौन कौन से राज्य है? सबसे ऊपर आपकी बात करूं मैं तो पंजाब, जिसके साथ में सबसे कम राजस्थान की अंतर्राज्यीय सीमा लगती है, 4850 किलोमीटर। अंतर्राज्यीय और अंतर्राष्ट्रीय दोनों को हम जोड़ें तो 5920 किलोमीटर हो जाएगी कुल सीमा। दूसरा जो आपका राज्य है पंजाब, वो आपका हरियाणा हो जाएगा। कौन सा राज्य है? हरियाणा। नंबर तीन पर मैं बात करूं पंजाब हरियाणा, नंबर तीन पर हो जाएगा यूपी उत्तर प्रदेश, नंबर चार पर हो जाएगा एमपी मध्य प्रदेश और नंबर पांच पर हो जाएगा जी जी गुजरात। तो ये आपके पांच राज्य है। तो सबसे ज्यादा राजस्थान की सीमा लगती है, वो लगती है अंतर्राज्यीय सीमा एमपी मध्य प्रदेश के साथ में, कितनी? 1600 किलोमीटर। तो ये चीज आप ध्यान रख लेना, 89 किलोमीटर सबसे कम पंजाब के साथ में लगती है। गुजरात एमपी के साथ में राजस्थान के कितने जिले लगते हैं? 10 जिले लगते हैं, और एमपी के भी 10 ही लगते हैं। पंजाब के साथ में दो जिले राजस्थान के लगते हैं, गंगानगर और हनुमानगढ़। तो ये राजस्थान की सीमा है कुल। हाँ, कम टाइम में मैंने सारा बता दिया आपको, देख लो एक बार। अगला सवाल लेते हैं। राजस्थान के पहले आयुर्वेदिक चिकित्सा स्वास्थ्य और कल्याण केंद्र की आधारशिला मुख्यमंत्री द्वारा कहां पर रखी गई? करणपुर, करौली, खमनोर या रिंगस? राइट आंसर बता देगा जिस भी विद्वान को आ रहा है। कहां पर रखी गई?
खमनोर, खमनोर राजसमंद से रखी गई। तो जो साथी खमनोर सी आंसर बता रहे हैं उन सभी का क्या हो जाएगा, राइट आंसर होगा। तो आज की क्लास में इतने ही करेंगे। टोटल 50 सवाल थे, आपके कितने राइट हुए हैं, क्या आपको स्कोर रहा है, एक बार आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं। सभी साथी क्लास को लाइक और शेयर कर दें अपने।